Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आशा करते हो आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ MEESHO की कुछ साड़ियाँ जो कि है कोमल सोनी मैम से रिलेटेड। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ छोटा सा जो बेल आइकॉन आता है उसको हिट करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और हाँ, अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इस इंस्टा आईडी पे जाके मुझे आप फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैं अपडेट करती रहती हूँ। और आज की जितनी भी साड़ियाँ हैं वो है कोमल सोनी मैम से रिलेटेड। अगर आपकी रिक्वेस्ट है तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे आप फ़ोटो भेज सकते हैं कोमल मैम का, जो भी साड़ी का वीडियो आपको देखना है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मुझे कमेंट करते हैं कि प्लीज़ दी या मैम इस साड़ी का रिव्यू कीजिए, तो वो साड़ी जो है आप बताते हैं कमेंट्स में, लिंक भी कोई कोई शेयर करता है, लेकिन लिंक का क्या होता है वो स्पैम में चला जाता है, तो, तो लिंक जो है मुझे नहीं मिल पाता है, तो स्पैम में चले जाने की वजह से मैं नहीं देख पाती। तो मेरी आप सबसे यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको कोई भी साड़ी का रिव्यू देखना है तो प्लीज़ आप इंस्टाग्राम के अकाउंट पे जाके वहाँ पे मुझे आप पिक सेंड कर सकते हैं, तो मैं वो साड़ी जो आपको देखनी है उसको सर्च करके ढूंढ के आपके सामने ज़रूर ले आऊँगी, अगर MEESHO पे मिली तो। तो चलिए बढ़ती हूँ वीडियो में आगे। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ तीन साड़ियाँ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए दिखाती हूँ सबसे पहले साड़ी। तो ये जो साड़ी है ये हाल ही में कोमल मैम ने अपना एक रील शेयर किया था इस साड़ी का। तो ये है एक बहुत ही प्यारी, बहुत ही सॉफ्ट वाली साड़ी। इसका जो मटेरियल है वो जॉर्जेट का वहाँ पे मेंशन है। ब्लाउज़ का भी मटेरियल जो है सिल्क है, लेकिन जॉर्जेट का मटेरियल भले यहाँ पे मेंशन है, लेकिन ये बहुत ही सॉफ्ट वाला है, बहुत ही प्यारा वाला इसका मटेरियल है। और ये ना स्ट्रेचेबल वाला मटेरियल है, बहुत ही स्ट्रेच ऐसे होता है। इस तरह से आप देख सकते हैं, इस तरह से अगर खींचेंगे ना तो पूरा स्ट्रेच हो जाता है, इस तरह का इसका मटेरियल है। तो चलिए मैं अभी आपको इसका साड़ी पूरा दिखा देती हूँ। तो साड़ी जो है पूरा आपको सेम मिलेगा, कोई भी बॉर्डर नहीं है, कोई भी डिज़ाइन नहीं है, कोई भी इसमें लेस लटकन कुछ भी लगा हुआ नहीं है। पूरी साड़ी जो है प्लेन है, पूरे yellow colour and black colour के आपको शेड में ये साड़ी मिल जाती है। तो जैसे कि Tiger Print होता है सेम उसी तरह की ये साड़ी है। इसका जो मटेरियल है वो जॉर्जेट का आपको मिलेगा। बहुत ही फ्लोई साड़ी है, मतलब आपको मैं क्या बताऊँ, इतना फ्लोई साड़ी है ना, ये पहनने के बाद एकदम से एकदम शरीर को हक कर लेती है, बॉडी को हक कर लेती है। इस तरह की ये साड़ी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इसकी हाइट भी काफ़ी अच्छी खासी है, लंबाई चौड़ाई दोनों भी इसकी परफेक्ट है। डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं आपको साड़ी दिखा देती हूँ। तो ये इस तरह से आपको ये पूरी साड़ी मिलेगी, नीचे से भी सेम है, पूरी प्लेन साड़ी है, बस आपको इस तरह से प्रिंटेड मिल रही है। ये पूरा आपको येलो एंड ब्लैक का प्रिंट मिल जाएगा इसमें। बहुत सुंदर लग रही है, काफ़ी अच्छी है, बहुत ही लाइट वेट साड़ी है। पहनने के बाद आपको फील नहीं होगा कि आपने इतनी अच्छी इतनी प्यारी साड़ी पहनी है। बहुत ही सॉफ्ट वाला इसका मटेरियल है, काफ़ी प्यारा है, बुरा नहीं है, बहुत ही अच्छा है। लेकिन मुझे ना इस तरह की ये वाली जो साड़ी अच्छी नहीं लगती। एक्चुअली पहले भी मैंने एक पिंक कलर की साड़ी आपके साथ शेयर की थी, का जो लिंक है मैं आई बटन में दे दूंगी यहाँ पे, तो आप क्लिक करके देख सकते हैं इस वीडियो के बाद।
तो उसी साड़ी के जैसा इसका मटेरियल है, लेकिन बहुत ही सॉफ्ट है और काफ़ी अच्छे से मैनेज हो जाती है, बैठ जाती है पहनने के बाद। थोड़ा सा प्लेट जो है ना थोड़ा सा हेवी फूलने लगते हैं पहनने के बाद, तो आप उसको ना इस तरह से इक्वल एक, एक प्लेन करके भी पहन सकते हैं। तो इस तरह से आपको ये साड़ी मिलेगी। साड़ी काफ़ी अच्छी है। साड़ी का जो प्राइस मैंने पे किया है वो है one two four five rupees, तो मतलब साढ़े बारह सौ की ये साड़ी मुझे रिसीव हुई है। MEESHO पे बहुत सारे सेलर हैं तो अलग अलग आपको प्राइस मिलते रहेंगे। मैंने जो प्राइस पे किया है वही मैं आपको बता रही हूँ और मैंने जिस सेलर से लिया था उन्हीं का मैं कोड आपको प्रोवाइड कर दूँगी। अगर आपको अदर सेलर के पास मिलती है तो आप डेफिनेटली अपने हिसाब से देख सकते हैं अगर आपको मंगाना है तो, नहीं तो मैंने जो सेलर से लिया है उनका कोड मैं प्रोवाइड कर दूंगी। अगर आपको अच्छा लगता है तो डेफिनेटली आप ले सकते हैं। साड़ी लेने लायक है। अगर आपको इसका इस तरह से स्ट्रेचेबल वाला मटेरियल अच्छा लगता है, पहन पाते हैं तो डेफिनेटली आप बाय करें। अगर नहीं आपको अच्छा लगता उस तरह का मटेरियल तो प्लीज़ मत बाय करना, क्योंकि मुझे इस तरह के मटेरियल अच्छे नहीं लगते। लेकिन साड़ी बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही स्मूथ है। तो चलिए इसका ब्लाउज़ आपको दिखाती हूँ। तो ब्लाउज़ जो है आप देखिए इस तरह से आपको ये मिलेगा। ये ब्लाउज जो मिल रहा है ये पूरा स्टिच मिल रहा है। ब्लाउज़ का जो मटेरियल है वो है सिल्क वाला मटेरियल, बहुत ही अच्छा वाला मटेरियल है, काफ़ी अच्छे से स्टिच भी किया गया है। ये आपको सीवलेस मिलता है, प्लस आपको इसके अंदर ना ये हैंड के लिए कपड़ा भी मिल जाता है। तो आप अगर सीवलेस नहीं पहनते तो आप ये लगवा सकते हैं। सेमी हैंड तक यहाँ तक आ जाएगा आराम से। और यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा मार्जिन भी आपको मिलता है, देख सकते हैं इस तरह से। तो आप इतना इसका सिलाई खोल के या फिर आपको जिस तरह से चाहिए फिटिंग या लूज़ आप कर सकते हैं, दोनों तरफ से आपको अच्छा खासा मार्जिन मिल जाएगा। ये देखिए बहुत ही अच्छा मिल रहा है। और इसमें आपको ना ये पफ भी मिल जाते हैं, मतलब पैडेड मिल जाता है, इसमें पैड प्रोवाइड किया गया है। और बैक साइड से आपको इसमें हुक दिए गए हैं, ये देखिए फोर हुक आपको इसमें मिल जाएंगे। हुक की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, अच्छे से इसको फिक्स किया गया है, तो मुझे ये अच्छा लगा। फोर हुक्स मिल रहे हैं, प्लस आपको बैक साइड पे नॉट मिल जाएगा ये वाला, जिसमें इस तरह से ये टैसल्स बंधे हुए हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन ये बहुत ही बड़ा है। इसका जो साइज़ है ब्लाउज़ का मैं स्क्रीन पे मेंशन करूँ तो आप देख लीजिएगा। तो ये मुझे परफेक्ट नहीं आएगा क्योंकि ये बहुत ही बड़ा है। तो इस तरह से आपको इसका ब्लाउज़ मिल रहा है। तो ब्लाउज़ का मटेरियल क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, एकदम ऐसा नहीं है कि थर्ड क्लास है या फिर चीप है, ऐसा नहीं है। बहुत प्यारा है, बहुत सुंदर है। इसमें जो अस्तर लगा है वो भी काफ़ी अच्छे क्वालिटी का है, मतलब चीप क्वालिटी का नहीं लगता है। तो साड़ी और ब्लाउज़ इस तरह से आपको मिल जाएगा। इसमें आपको तीन कलर अवेलेबल है MEESHO पे, एक ब्लैक वाइट भी है और और सेकंड भी ब्लैक वाइट है, लेकिन अलग थोड़ा सा शेड उसका अलग है। तो आप चेक कर सकते हैं। तो आप चाहे जो चाहे कलर ले सकते हैं। मैंने कोमल मैम से रिलेटेड ही लिया, उन्होंने जो वेयर किया था वही मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो चलिए अभी मैं आपको सेकेंड साड़ी दिखाती हूँ। सेकेंड जो साड़ी है वो भी बहुत ही प्यारी है। तो इसका ओरिजिनल पिक मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ और कोमल मैम का यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, तो आप देख लीजिएगा। बहुत प्यारी साड़ी है। कोमल मैम की ये साड़ी मैंने देखी नहीं थी, एक्चुअली मुझे इसका एक रिक्वेस्ट आया था इंस्टाग्राम पे कि दी प्लीज़ इस साड़ी का रिव्यू कीजिए, तो मैंने ढूंढा तो मुझे ये साड़ी MEESHO पे मिल गई। तो मुझे लगा चलिए आपके साथ शेयर कर दूँ। काफ़ी अच्छी, बहुत ही प्यारी, बहुत ही अच्छी वाली साड़ी है। ये साड़ी का जो मटेरियल है वो है सॉफ्ट सिल्क।
सही मैं आपको बताती हूँ, जो साड़ी का नाम है ना सेम वैसे ही इसका मटेरियल है, सॉफ्ट सिल्क, बहुत ही सॉफ्ट है। सिल्क का तो मुझे नहीं पता, इतनी अच्छी साड़ी का मटेरियल है ना, मुझे बहुत पसंद आया। थोड़ी सी शाइनी है इसीलिए सॉफ्ट सिल्क लिखा होगा वहाँ पे या फिर दिया होगा। शाइनी इसलिए क्योंकि ये थोड़ा सा धूप में जाएंगे ना तो थोड़ा सा शाइन करती है, इसलिए सॉफ्ट सिल्क है। और प्लस इसका जो मटेरियल है इतना सॉफ्ट है, इतना प्यारा मटेरियल है ना, मुझे ये बहुत पसंद आई। इसमें एक ऑरेंज एंड ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन भी है, तो मैं उसको भी ट्राई ज़रूर करूँगी और आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो इसमें आपको MEESHO पे कम से कम सात से आठ कलर मिल जाएंगे। बहुत सारे सेलर के पास आपको ये साड़ी अवेलेबल है, लेकिन मैंने जिनसे लिया है उन्हीं का कोड मैं आपको प्रोवाइड करूँगी, तो आप उन्हीं से परचेस करना। बहुत ही अच्छी, बहुत ही सॉफ्ट वाली साड़ी है। तो चलिए बात करते हैं पल्लू से। पल्लू के तीनों तरफ से आपको ये वाला बॉर्डर मिलेगा लगा हुआ। काफ़ी अच्छे से ये जो बॉर्डर है यहाँ पे लगाया गया है, जिससे कि ये बिल्कुल पता नहीं चलता कि यहाँ पे बॉर्डर लगी है। पल्लू के ये वाले पार्ट पे आपको ये टेसल्स मिल जाएंगी, बहुत ही प्यारी है। ये देखिए इस तरह से नेवी ब्लू कलर की मिलेगी। साड़ी का कलर कॉम्बिनेशन तो आप देख ही रहे हैं कितना प्यारा कलर है। नेवी ब्लू कलर में आपको मिलेगी, प्लस आपको हल्का सा पिस्ता कलर इसमें मिल रहा है, बहुत ही प्यारा है। पूरे आपको साड़ी में ना ये स्टोन वर्क मिल जाएगा। स्टोन वर्क मतलब ये स्टोन जो है ना उनको चिपकाया गया है ग्लू से, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है और बहुत ही प्यारी साड़ी है। ये साड़ी को अगर आप वॉश भी करोगे ना तो भी इसका कलर बिल्कुल भी नहीं जाने वाला, बहुत ही प्यारी साड़ी है। ऊपर नीचे से आपको सेम साड़ी मिलेगी, ये ऊपर वाला पार्ट आपको मिलेगा और ये नीचे वाला। नीचे की बॉर्डर में आपको ब्लू कलर मिल रहा है और ऊपर की तरफ और बीच में आपको ये पिस्ता कलर टाइप में मिल जाएगा। ये पूरा बांधनी प्रिंट वाली साड़ी है, बहुत सुंदर है। इसका मटेरियल मुझे बहुत प्यारा लगा, बहुत ही सॉफ्ट वाला मटेरियल है और वाकई सॉफ्ट वाली साड़ी है। इसको जब मैंने वेयर किया ना तो ये एकदम से परफेक्टली बैठ गई, मुझे कुछ भी करना नहीं पड़ा। कोई कोई जो साड़ियाँ होती है ना वो बहुत ही हार्ड रहती हैं, तो उनको मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन ये साड़ी वैसी नहीं है, बहुत ही अच्छी है, बहुत ही सॉफ्ट है। अगर आपको हेवी साड़ी अच्छी नहीं लगती तो आप ये साड़ी के साथ भी जा सकते हैं। थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट भी है तो मूड वूड ओढ़ना पड़ता है तो भी आप ये साड़ी को बाय कर सकते हैं। इस तरह से आपको ये साड़ी मिलेगी। साड़ी जो है साढ़े पाँच मीटर की मिलती है। इसकी लंबाई चौड़ाई बहुत ही परफेक्ट है, काफ़ी अच्छी है। चलिए बात करते हैं इसके ब्लाउज पीस की। ब्लाउज पीस जो है आपको 80 सेंटीमीटर इतना आपको मिल जाएगा। आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा यहाँ पे कट करवा के बॉर्डर लगवा सकते हैं, काफ़ी अच्छा लुक आता है। अगर साड़ी को मैचिंग करके ब्लाउज़ में लगवाया जाए ना तो बहुत सुंदर लगता है। तो ये आपको नेवी ब्लू कलर का ब्लाउज़ मिल रहा है, आपको इसमें गोल्ड कलर के बॉक्स बॉक्स बने हुए मिलेंगे। ये देखिए इस तरह से साड़ी की लंबाई के हिसाब से ये आपको ब्लाउज़ मिल रहा है। जितनी साड़ी की लंबाई है उतना ही आपको ब्लाउज़ पीस मिल जाएगा। और ये आपको बॉर्डर भी दिया गया है, आप चाहे तो हाथ पे या फिर बैक साइड पे इसको लगवा सकते हैं, इतना ही आपको बॉर्डर मिलता है।
तो बहुत ही सॉफ्ट वाला इसका मटेरियल है। ब्लाउज़ का भी मटेरियल सॉफ्ट सिल्क है और साड़ी का भी। अगर आपको ये कलर पसंद नहीं आता तो आपको MEESHO बहुत सारे कलर अवेलेबल है, तो आप जो चाहे कलर मंगा सकते हैं। जब इतनी प्यारी साड़ी मुझे रिसीव हुई है, इतनी अच्छी है, तो डेफिनेटली आप अगर दूसरा भी कलर चूज़ करोगे ना तो आपको अच्छी साड़ी मिलेगी। तो ये रही सेकेंड साड़ी। अब मैं आपको थर्ड वाली जो साड़ी दिखा रही हूँ ये बहुत ही प्यारी साड़ी है। कोमल मैम ने इसको जो है दिवाली पे वेयर किया था, तो उनका पिक मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ और जो इसका ओरिजिनल पिक है मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, तो आप दोनों भी देख लीजिएगा, सेम है। ये साड़ी को जो है ना अभिष्का मैम ने, कोमल मैम ने एंड सरिता दरक मैम ने वेयर किया हुआ है। तीनों के जो पिक है मैं बारी बारी करके यहाँ पे लगाती जाऊँगी, तो आप देख लीजिएगा। बहुत ही प्यारी साड़ी है। इसका जो मटेरियल है ना वो जैकवार्ड का मटेरियल है। तो मैं आपको साड़ी अभी दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ, इसके ऊपर ना आपको ये तीन इस तरह से पॉम पॉम मिल जाते हैं। ये बहुत ही प्यारे लगे मुझे। तीन नहीं है, सॉरी, ये छः मिल जाते हैं, तीन रेड कलर के, तीन येलो कलर के। तो आप इसको पल्लू में या फिर जैसे चाहे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको ये मिल रहे हैं, थ्री रेड है, थ्री येलो है। चलिए मैं आपको साड़ी दिखाती हूँ। तो जो है आप देख सकते हैं इस तरह से आपको ये साड़ी मिलेगी। ये जो साड़ी है बहुत ही प्यारी है। इसका जो मटेरियल है जैकवार्ड का मटेरियल है और ब्लाउज़ आपको जो मिल रहा है वो सिल्क वाला मटेरियल मिल जाएगा ब्लाउज़ का। तो चलिए मैं अभी आपको पहले साड़ी दिखाती हूँ। साड़ी के पल्लू से हम लोग बात करेंगे। तो साड़ी का जो पल्लू है आपको देखिए इस तरह से मिलेगा। आपको तीनों तरफ से ना कट वर्क वाला ये बॉर्डर मिल जाएगा। बहुत ही प्यारा बॉर्डर इसमें लगाया गया है। ये बॉर्डर लगी हुई है, बैक साइड से देख सकते हैं इस तरह से इसको स्टिच किया गया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब बॉर्डर का जो क्वालिटी है ना बहुत ही प्यारा है। सिल्वर कलर की आपको बॉर्डर मिल जाएगी, प्लस आपको कट वर्क मिल जाएगा। बहुत प्यारा लग रहा है, इतनी सुंदर साड़ी लग रही है, मुझे बहुत पसंद आई। लेकिन ये थोड़ी सी ना हार्ड वाले मटेरियल में आपको मिलेगी, मतलब थोड़ा सा कड़क वाला इसका मटेरियल है। जिनको इस तरह की साड़ियाँ पसंद आती है ना डेफिनेटली वो ये साड़ी को बाय कर सकते हैं। लेकिन मुझे इस तरह की साड़ियाँ ना मैनेज करने में बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि मुझे ना सिल्की एंड सॉफ्ट साड़ी बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि उनको वेयर करना ना झंझट नहीं लगता है। और इसमें कैसे ना थोड़ा सा इसको प्लेट्स बनाने के लिए फिर पल्ला करने के लिए मुझे थोड़ा सा दिक्कत लगती है। तो मुझे इस तरह की साड़ियाँ हार्ड वाली अच्छी नहीं लगती। सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है, प्लीज़ बुरा कमेंट नहीं करना। इस तरह से आपको इसका पूरा पल्लू मिल जाएगा, नीचे की तरफ से सेम आपको ये बॉर्डर मिलेगा। चलिए मैं आपको साड़ी दिखाती हूँ। साड़ी जो है पूरी आपको इसी तरह से मिलेगी। पल्लू का जो पोर्शन है आपको थोड़ा सा चेंज मिलेगा। ये देखिए इस तरह से आपको इसमें डिज़ाइन मिल जाएगी और साड़ी में जो है आपको बॉक्स वाला डिज़ाइन मिल रहा है, आप क्लियरली देख पा रहे हो। नीचे की तरफ से आपको सेम ऊपर जो बॉर्डर दिया गया है सेम नीचे की तरफ से आपको बॉर्डर मिल जाएगा। पूरी साड़ी सेम है, साड़ी में बीच में या फिर आगे पीछे कोई भी चेंजेस नहीं है, सिर्फ पल्लू में थोड़ा सा पार्ट आपको चेंज मिलता है।
और साड़ी पूरी एक जैसी आपको मिल रही है, बहुत ही प्यारी साड़ी है। डेफिनेटली आप ये साड़ी को भी बाय कर सकते हैं अगर आपको कड़क वाले मटेरियल अच्छे लगते हैं तो। बैक साइड से आपको जो है इसका थ्रेड का काम दिखाई देगा, इस तरह से इसमें काम किया गया है, थ्रेड निकले हुए हैं। तो अगर चूड़ी वूड़ी अगर आप पहनते हो ना तो इसमें थोड़ा सा फंसने के चांसेस है, तो आप थोड़ा सा देख के ही चूड़ियों को वेयर कीजिए इस साड़ी के ऊपर। तो इस तरह से आपको ये साड़ी मिलेगी। ये रहा यहाँ तक ये जो आपको पोर्शन मिल रहा है ना, ये फर्स्ट वाला जो हम लोग फोल्ड करते हैं ना वो वाला पूरा आपको प्लेन मिलेगा। ये देखिए इस तरह से नीचे की तरफ से भी सेम आपको मिल रहा है। तो इस तरह से आपको ये पोर्शन मिल जाएगा। तो चलिए अभी बात करते हैं ब्लाउज़ पीस की। तो ब्लाउज़ पीस जो है आपको वाइट कलर का मिल रहा है, बहुत ही प्यारा एकदम से, बहुत ही सफ़ेद वाला वाइट कलर, दूध के जैसा इसका वाइट कलर आपको मिल रहा है। इसका जो मटेरियल है वो सिल्क वाला है, बहुत ही प्यारा, बहुत ही अच्छा वाला इसका मटेरियल है, बिल्कुल भी चीप नहीं है, बहुत ही प्यारा, बहुत अच्छा वाला मटेरियल आपको मिलेगा। चलिए अभी मैं आपको ब्लाउज़ दिखाती हूँ। तो ब्लाउज़ जो है आप देखिए इस तरह से आपको हाथ का ये पोर्शन मिल रहा है दोनों तरफ से, ये देखिए इस तरह से हाथ के लिए बना हुआ मिलेगा, आप हाथ पे इसको लगवा सकते हैं। और ये वाला जो आप पोर्शन देख रहे हैं ना, ये ये आपको गले के लिए दिया गया है। तो आप चाहे तो बैक साइड में लगवा लीजिए या फिर फ्रंट साइड के लिए। तो ये आपको आगे पीछे का पोर्शन दिया गया है और ये हैंड के लिए दिया गया है। तो इस तरह से आप सेमी हैंड या फिर इस तरह से यहाँ तक जो हैंड आते हैं आप उस तरह से स्टिच करवा सकते हैं। तो इसका जो मटेरियल है बहुत ही प्यारा है, काफ़ी अच्छा इसमें कढ़ाई का काम किया गया है, बहुत सुंदर लग रहा है। सीक्वेंस है, रेड कलर के थ्रेड से काम किया गया है, बहुत ही प्यारी साड़ी है। इसका ब्लाउज़ भी डेफिनेटली सिलवाने लायक है। एक मीटर का आपको इसमें ब्लाउज़ मिल जाता है, तो आप डेफिनेटली इसको सिला सकते हैं। तो मुझे ये साड़ी और ये ब्लाउज़ बहुत ही प्यारा लगा। अगर आपको ये साड़ी और ब्लाउज़ लेना है तो आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। साड़ी में कोई बुराई नहीं है, बहुत अच्छी है। बस इसका जो मटेरियल है ना वो थोड़ा सा कड़क वाला है, तो आप अगर कंफर्टेबल है इस तरह के मटेरियल में तो आप डेफिनेटली ये साड़ी को बाय कर सकते हैं। ये साड़ी का जो मैंने प्राइस पे किया है वो है one eight eight four rupees, तो मतलब उन्नीस सौ रुपये की ये साड़ी मुझे मिली है। तो अदर सेलर के पास भी आपको ये मिल जाएगी। अदर सेलर का मुझे नहीं पता कि कैसे आएगी कैसे नहीं आएगी, लेकिन मैंने जो सेलर से लिया है उन्हीं का कोड मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। अगर आप चाहें तो ले सकते हैं, अदरवाइज़ आपकी चॉइस है। तो यही थी मेरी आज की साड़ियाँ। I hope आपको इनमें से कोई ना कोई साड़ी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरी वीडियो आपके काम की है या फिर आपको जानकारी भरी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप शेयर नहीं करेंगे तो मेरा चैनल ग्रो नहीं करेगा, अगर ग्रो नहीं करेगा तो मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो नहीं बना पाऊँगी। तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को आप शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलिए मिलती हूँ आपको कुछ नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में। Bye bye friends, take care.